हेलो दोस्तों, मैं प्रभाकर सिंह स्वागत करता हूं एक नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं TRADING. आखिर TRADING hota kya h? बहुत सारे लोग छोटे से फ़ोन से एक TRADING करते हैं और वहाँ पे बहुत सारे पैसे बनाते हैं। आप बहुत सारे रील्स भी देखे होंगे, बहुत सारे स्क्रीनशॉट भी देखे होंगे एंड बहुत सारे आपको कॉल भी आए होंगे कि इंट्राडे करो, ये करो, TRADING करो, पैसे बन रहा है, मेरा दोस्त बना रहा है पैसे, ये बना रहा है पैसे। तो आखिर ये पैसे बनता कैसे है? आपके दिमाग में सबसे पहला सवाल यही आता है, what is trading? आखिर TRADING hota kya h? TRADING के बारे में आपको पूरी नॉलेज मैं देने वाला हूं एंड ए टू जेड सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मैं इस सीरीज़ में लाने वाला हूं। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को लाइक कर दो। तो चलिए, सबसे पहला सवाल जो आपके दिमाग में आता है, what is trading? आखिर TRADING hota kya h? TRADING से कैसे कोई लाखों कमा रहा है, कोई करोड़ों कमा रहा है, कहीं ना कहीं कमा रहे हैं, आप किस तरीके से कमा सकते हो वो मैं आपको बताने वाला हूं। आखिर TRADING hota kya h? सबसे पहले सवाल आपके मन में यही आता है, what is trading? देखिए, TRADING में कई प्रकार होते हैं। सबसे पहला होता है इन्वेस्टिंग, दूसरा होता है स्विंग TRADING, तीसरा होता है इंट्राडे, चौथा होता है आपका स्कैल्पिंग। तो इन चारों में क्या होता है कि एक समानता है कि सब में आपके पैसे लगने वाले हैं। कोई लंबे समय के लिए लगने वाले हैं, कोई शॉर्ट समय के लिए लगने वाले हैं, कोई, अ, within a second, within a minute लगने वाले हैं। तो ये सारे प्रकार को मैं आपको बताऊंगा किसमें किस तरीके से आप TRADING करोगे तो किस तरीके से प्रॉफिट होगा। तो सबसे पहले मैं पकड़ना चाहूंगा इन्वेस्टिंग। जो पहला टॉपिक है इन्वेस्टिंग। इन्वेस्टिंग करके कैसे आप पैसे बना सकते हो। बैंक में आप पैसे जमा करते हो तो वहां पे क्या होता है कि कुछ रिटर्न आपको मिलता है। अगर वही पैसे आप कंपनी के शेयर्स बाई कर लेते हो और लंबे समय के लिए छोड़ देते हो तो वो अच्छा खासा रिटर्न देता है। जैसे राकेश झुनझुनवाला जी ने बहुत सारे पैसे बनाए हैं, आप उनका नाम कहीं ना कहीं जरूर सुने होंगे कि बहुत सारे पैसे उन्होंने इन्वेस्टिंग के जरिए बनाया था। तो आप इन्वेस्टिंग में किस तरीके से पार्टिसिपेट कर सकते हो, जैसे सपोज करो कोई भी एक्स वाई जेड आपने कंपनी उठा ली, अब वो जो भी अच्छी काम करती है, सपोज करो बहुत अच्छी काम करती है एंड आगे उसका और भी ग्रोथ होने वाला है, तो आपको पता है ये चीज़ें, तो आप उसमें क्या करोगे, मान लो उस शेयर का प्राइस एक हज़ार रुपये है, तो एक हज़ार रुपये का शेयर है, आपने दस हज़ार उसमें इन्वेस्ट कर दिया और एक दो साल के लिए आपको छोड़ दिए कि भैया ये मेरा इन्वेस्टमेंट है एंड ये मैं इस कंपनी में लगा के रखा हूँ एंड मैं इसको दो साल तीन साल बाद मैं इसको निकालने का प्रयास करूंगा जब ये थोड़ा सा और ऊपर चला जाएगा। तो वहां पे क्या होगा कि आपने लंबे समय के लिए अपने पैसे को वहां पे लगाया और वहां से आपने रिटर्न कमाया, वो होता है इन्वेस्टिंग, जो कि बिल्कुल सेफ होता है। दूसरा होता है स्विंग TRADING. जैसे कि आपने इन्वेस्टिंग में दो से तीन साल आपने दिया टाइम उसमें इन्वेस्टिंग करने के बाद, वैसे ही आपका स्विंग TRADING में क्या होगा, आपको दो से तीन महीने तक आपको उसमें इन्वेस्ट करके रखना पड़ेगा, जिससे क्या होगा कि दो से तीन महीने में आपको प्रॉफिट मिलेगा और आप दो से तीन महीने के अंदर उसको बुक करके बाहर चले जाओगे। यानी कि वो हो जाएगा आपका इन्वेस्टिंग का एक छोटा पार्ट कहूँ तो, एक सिंपल सा साधारण सा छोटा सा पार्ट कहें तो दो से तीन महीने के अंदर आपके पास टाइम है, आप शेयर मार्केट को टाइम दे पा रहे हो, आप स्विंग TRADING करके वहां से पैसे निकाल सकते हो।
अब आपकी बारी आ जाती है इंट्राडे की, जो कि सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, सबका ध्यान यहीं पे है। क्यों है? क्योंकि यहाँ पे बहुत ही जल्दी पैसे बनता है और बहुत ही जल्दी नुकसान भी होता है। तो ये चीज़ें ना, जैसे जैसे आप बढ़ते जा रहे हो ना स्टेप बाय स्टेप, वैसे वैसे आपका रिस्क भी हाई होते जा रहा है। ये चीज़ आप ध्यान में रखना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ, जो कि वो भी सीख पाए, आपके दोस्त भी सीख पाए इस चीज़ को बिल्कुल आसान भाषा में। इंट्राडे TRADING कब से कब तक होता है ये मैं बता देना चाहूँगा आपको। ये एक दिन का होता है, 9:15 से मार्केट खुलता है एंड 3:30 तक ये जाता है। आने वाले समय में इसका टाइम भी थोड़ा सा इंक्रीज होने वाला है। देखते हैं कब से होता है, जब हो जाएगा तो कमेंट में जरूर आप बता देना कि कब से चालू हुआ है। इस इंट्राडे में सबसे ज़्यादा लोग आते हैं क्योंकि लोगों का जो स्क्रीनशॉट जब आप देखे हो ना, वो यहीं से यहीं से होता है गाइस। इंट्राडे यानी कि आज मैंने इतने कमाए, आज मैंने 2 लाख कमाया, आज 3 लाख कमाया, आज 4 लाख कमाया, वो इसी इंट्राडे में होता है। बट ये सबसे ज़्यादा रिस्की है, एक चीज़ ध्यान देना, ये रिस्की है, इसको बिना समझे आप ट्राई बिल्कुल भी मत करना। पूरे पैसे तो बिल्कुल भी मत लगाना, आप सीखने के लिए थोड़ा बहुत पैसे लगाते रहना जिससे कि आपको समझ में आता रहे। अब आ जाता है स्कैल्पिंग। स्कैल्पिंग में किस तरीके से आप पैसे बना सकते हो, ये कितने टाइम में होता है। ये सपोज करो आपने कोई भी ट्रेड बनाया, आपने एफ एन ओ ट्रेड बनाया, वहां पे within a minute, within a second, within a मतलब मिली सेकेंड आपने उस ऑर्डर को क्लोज कर दिया एंड जो प्रॉफिट हुआ उसी को हम लोग बोलेंगे स्कैल्पिंग TRADING. यानी कि आपने बस आप गए और तुरंत बाहर आ गए, यानी कि जाते ही प्रॉफिट बुक कर लिया आपने, यानी कि आपने पैसे बना लिए। और ये सबसे ज़्यादा रिस्की होता है, BEGINNERS को तो बिल्कुल भी स्कैल्पिंग के ऊपर अभी फोकस नहीं करना चाहिए जब तक कि सारी नॉलेज ना हो जाए। आपको क्या करना है, सबसे पहला इन्वेस्टिंग, दूसरा आपको सीखना है स्विंग TRADING, तीसरा आपको सीखना है इंट्राडे, एंड देन उसके बाद आपको स्कैल्पिंग पे आना है। यानी कि पहले स्कैल्पिंग से शुरू नहीं करना है, सबसे पहले इन्वेस्टिंग से शुरू करना है आपको। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, इन्वेस्टिंग कितने टाइम में होता है, इन्वेस्टिंग होता है 2 से 3 साल, आप उससे अधिक ज़्यादा टाइम तक भी रख सकते हो। एंड आपका उसके बाद होता है स्विंग TRADING। स्विंग TRADING आपको 2 महीने, 3 महीने, 4 महीने तक रख सकते हो। उसके बाद आता है इंट्राडे, यानी कि सीधे आप एक दिन के लिए रख सकते हो, नहीं तो जो आपका ब्रोकर है वो आपका ऑर्डर क्लोज कर देगा, यानी कि 330, 328 पे ऑर्डर क्लोज हो जाता है, थोड़ा सा टाइम पहले ही ऑर्डर क्लोज हो जाता है। एंड आपका स्विंग TRADING तो सबसे ज़्यादा रिस्की है, ये आप within a minute, within a 5 minute कहो या फिर 10 मिनट कहो, आप इसको स्विंग करके, यानी कि तुरंत आपने आप गए एंड तुरंत आप प्रॉफिट बुक करके आ गए, तो इसी में TRADING hota kya h और इसी का जो स्क्रीनशॉट और वीडियो आप लोग देखते हो यही होता है। अब इसके बारे में हम लोग आगे जानेंगे कि इन्वेस्टिंग किस तरीके से आप कर सकते हो, यानी कि हम लोग स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे इन्वेस्टिंग कैसे करोगे और किस तरीके से आप स्विंग ट्रेड करोगे। ये दो टॉपिक हम लोग आगे आने वाले वीडियो में बताएंगे। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।